आज हम नॉर्दर्न प्लेन ऑफ इंडिया के ऊपर इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस करेंगे, ठीक है। लेक, रिवर और हिमालय हमने डिस्कस कर लिया, उसके ऊपर इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू विद एक्सप्लेनेशन के साथ। और आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम नॉर्दर्न प्लेन, तो उसका हम फर्स्ट एमसीक्यू देखते हैं कि which of the following mountain range form a dividing line between Ganga plain and Deccan plateau. क्या पूछा हुआ है कि वो कौन सी माउंटेन रेंज है जो गंगा प्लेन और डेक्कन प्लेट्यू को डिवाइड करती है, ठीक है। मतलब जैसे यहाँ पे एक माउंटेन रेंज होगी, ये हमारा इंडिया का मैप है सपोज, यहाँ पे एक लाइन होगी, ऊपर गंगा प्लेन है और नीचे डेक्कन है, ठीक है, डेक्कन है। इसको डिवाइड करने वाला कौन सा माउंटेन रेंज है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है, ये पूछा हुआ है। गंगा और डेक्कन को, गंगा और डेक्कन को सेपरेट करने वाली कौन सी लाइन है, कौन सा माउंटेन रेंज है गंगा और डेक्कन को। तो ऑप्शन है अरावली, सेकंड है विंध्या सतपुरा, थर्ड है ईस्टर्न घाट और फोर्थ है शिवालिक। तो ये कौन करता है? Vindhya and Satpura. Option B is correct. कौन करता है गंगा प्लेन और डेक्कन को अलग? कौन सा माउंटेन रेंज है जो गंगा और डेक्कन को अलग करता है? कौन सा माउंटेन रेंज है जो गंगा और डेक्कन को अलग करता है? विंध्या सतपुरा। विंध्या सतपुरा, विंध्या सतपुरा किसको अलग करते हैं? गंगा प्लेन को और डेक्कन प्लेट्यू को, ठीक है। और यहाँ पे अरावली दिया हुआ है, ठीक है। अरावली जो है वो ओल्डेस्ट, ठीक है, ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज पूछे इंडिया की कौन सी है तो अरावली है। ये दिल्ली से राजस्थान, ठीक है, वहां पे आती है। और इसकी हाईएस्ट पीक क्या है? गुरु शिखर। हाईएस्ट पीक पूछे अरावली की तो क्या है? गुरु शिखर, ठीक है। ओल्डेस्ट रेंज ऑफ इंडिया पूछे तो वो क्या है? Aravalli. Oldest range of India Aravalli. तो ये है ईस्टर्न घाट। ईस्टर्न घाट आपको पता है ये यहाँ पे है ना, यहाँ पे आती है। इसकी हाईएस्ट रेट जहानाबाद भी है और साथ में महेंद्रगिरी। कौन सी है? महेंद्रगिरी। शिवालिक, शिवालिक आपको पता ही है जो हिमालय है उसका जो लास्ट वाला सदर्न पार्ट है शिवालिक बोलते हैं उसको, ठीक है, यंगेस्ट पार्ट को शिवालिक बोलते हैं। तो इसका जो आगे हमारा ऑप्शन बी इज करेक्ट. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है which among the following separate great plain of India from Shivalik. ठीक है, हमें पता है कि ये नॉर्दर्न प्लेन की चार लाइन है, एक पीछे होती है ट्रांस हिमालय, यहाँ पे ग्रेटर, यहाँ पे मिडल और यहाँ पे शिवालिक। फिर इसके नीचे आते हैं प्लेन, है ना, नॉर्दर्न प्लेन। इन दोनों को सेपरेट करने वाला शिवालिक और किसको, शिवालिक और गंगा प्लेन को सेपरेट करने वाला, ये आ गया शिवालिक और ये आ गया गंगा ग्रेट प्लेन ऑफ इंडिया, ठीक है। तो इनको अलग करने वाला कौन है? हिमालय फ्रंटियर फॉल्ट, ठीक है, Himalaya frontier fault, Himalaya frontier fault, ठीक है, हिमालय फ्रंटियर फॉल्ट, ठीक है, वो इनको करता है। अगर थ्रस्ट पूछे, मेन कंट्रोल थ्रस्ट, वो मिडल और शिवालिक को, ठीक है। इसका जो ऑप्शन करेक्ट है हमारा वो कौन सा है? Option C correct. Next question है total length of northern northern plain in India, ठीक है, जो नदर्न प्लेन है इंडिया के, नॉर्थ साइड प्लेन है जो इंडिया के, उनकी टोटल लेंथ कितनी है, ठीक है। तो ये जो लेंथ है ये चेंज होती रहती है, आपको पता है कि कोई भी चीज़ जो है वो इंक्रीज होती है, डिक्रीज होती रहती है, ठीक है। तो इसकी कितनी है अप्रॉक्सीमेटली, अप्रॉक्सीमेटली कितनी है इसकी? बत्तीस सौ, ठीक है, कितनी है? बत्तीस सौ किलोमीटर, ठीक है, बत्तीस सौ किलोमीटर। पहले कितनी थी? चौबीस सौ किलोमीटर, ठीक है। और जो नदर्न प्लेन है इंडिया के वो कहाँ से लेके कहाँ तक आते हैं, ये मैप से दिखाती हूँ मैं। ऊपर क्या आता है? हिमालय, और ये क्या आ गया हमारे नदर्न प्लेन, ये यहाँ से लेके यहाँ तक। ऐसे भी पूछ सकते हैं जो नदर्न नॉर्थ साइड प्लेन है इंडिया के, वो कौन कौन सी स्टेट को कवर करते हैं, ठीक है, कौन कौन सी स्टेट को कवर करते हैं। तो वेस्ट में राजस्थान, वेस्ट में राजस्थान और ईस्ट में असम। ऐसे भी पूछ सकते हैं नॉर्थ साइड कौन सी स्टेट है, तो राजस्थान। ईस्ट साइड कौन सी स्टेट है, तो असम। सेंट्रल में कौन सी है, यूपी। तो आप देखो कौन कौन सी स्टेट आ रही है इसको, नदर्न एरिया में कौन कौन सी स्टेट कवर कर रही है, राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, यूपी, बिहार, वेस्ट बंगाल और यहाँ पे नीचे थोड़ा मेघालय और असम, ठीक है। राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, यूपी, बिहार, असम। आप खुद मैप से देखोगे आपको पता चल जाएगा। और कितनी लेंथ है इसकी, थ्री बत्तीस सौ किलोमीटर, ठीक है, बत्तीस सौ किलोमीटर। ये ये इंक्रीज डिक्रीज होती रहती है, परफेक्ट मतलब एग्जैक्ट नहीं होती है ये, ठीक है। इस प्लान को जो डिवाइड किया हुआ है, Rajasthan plain, Punjab plain, Ganga plain और ब्रह्मपुत्रा प्लेन, ठीक है। चार पार्ट में इसको डिवाइड किया है, राजस्थान, पंजाब, गंगा और ब्रह्मपुत्र, ठीक है। कितनी स्टेट आ गई वो आपको पता चल गया और कितने प्लेन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है इन्होंने कि कौन सी स्टेटमेंट है ग्रेट प्लेन ऑफ इंडिया के रिकॉर्डिंग जो है वो ट्रू है, ठीक है। इनमें से जो चार तीन स्टेटमेंटें दी हुई हैं, इन्होंने बोला है कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट है जो ट्रू है। तो फर्स्ट क्या स्टेटमेंट है, जो ग्रेट प्लेन है, great plain of India is located to north of Shivalik, Shivalik, ठीक है, जो ग्रेट प्लेन इंडिया है वो नॉर्थ ऑफ शिवालिक में है, ये नीचे शिवालिक और इसके नीचे, ये नॉर्थ में थोड़ी ना है इसके, ये इसके साउथ में है, तो ये पहली गलत हो जाती है। ठीक है, सेकंड ये बोल रहे हैं कि यहाँ पे अलुवियल डिपॉजिट है रिवर का, वो आपको पता है जहाँ पे ज़्यादातर रिवर होती है वहाँ पे कौन सी मिट्टी होती है, वहाँ पे एलुवियल मिट्टी जो उपजाऊ मिट्टी होती है, ठीक है, वो होती है, तो ये वाला करेक्ट है। थर्ड है कि जो average depth of alluvial deposit increase from south to north, ठीक है, साउथ टू नॉर्थ, ये भी करेक्ट है। ठीक है, तो option two and three, two and three जहाँ पे आएगा तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। ठीक है, शिवालिक के ये साउथ में आती है, नॉर्थ में नहीं आती है, ये यहाँ पे शिवालिक है, इसके नीचे आ रहा है ना, तो ये इसकी कौन सी डायरेक्शन होगी, नॉर्थ ऊपर होती है तो ये नीचे आ रहा है, साउथ में है, है ना, तो ये साउथ वाली डायरेक्शन है, नॉर्थ वाली नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following about Bawar plain are correct. ठीक है, बावर प्लेन, जो बावर प्लेन है उसके रिकॉर्डिंग बताना है हमने करेक्ट। ठीक है, किसके रिकॉर्डिंग, बावर प्लेन के रिकॉर्डिंग। फर्स्ट है it is located south of Shivalik and north of Terai. South ये बावर है, बोल रहे हैं कि ये साउथ किसके हैं, शिवालिक के, यहाँ पे शिवालिक है और यहाँ पे तराई रीजन है, इसके नॉर्थ में है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये बिल्कुल ठीक है। दूसरा है due to high small stream disappear here. ठीक है, यहाँ पे छोटी छोटी जो स्ट्रीम होती है वो क्या हो जाती है, छिप जाती है यहाँ पे, ये भी ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे highly suited for agriculture, no no no, यहाँ पे एग्रीकल्चर नहीं होती, थर्ड वाला गलत है। फोर्थ क्या है, फोर्थ है कि it is wider in western plain with compare to eastern plain. ठीक है, जो इसका वा-, अ, वेस्टर्न रीजन है, जैसे ये ना शिवालिक है, इसके नीचे बनता है बावर, तो ये बोल रहे हैं कि वेस्ट साइड ये वाइडर होता है और ईस्ट साइड ये क्या होता है, कम वाइड होता है। तो ये बिल्कुल सही बात है बावर के हिसाब से। तो कौन सा ठीक होगा हमारा, थर्ड वाला गलत है तो वन टू फोर। ठीक है, हम देखते हैं बावर, यहाँ पे हमने पढ़ा नॉर्दर्न प्लेन है ना, ऊपर हिमालय है, ग्रेट हिमालय, और उसके नीचे कौन सा, मिडल हिमालय, उसके नीचे शिवालिक। ठीक है, तो यहाँ पहाड़ है, यहाँ से रिवर निकलती है जैसे, तो रिवर निकल के नीचे नीचे बहेंगे ना पानी, नीचे बहेगा पानी, पानी बह रहा है ये नीचे। ठीक है, ये क्या है, पानी बह रहा है। तो पानी के साथ क्या होते हैं, बड़े बड़े पत्थर, वो ऊपर ही बैठ जाएँगे, बड़े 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 पत्थर क्या होंगे, ऊपर ही बैठ जाएँगे। ठीक है, फिर उसके बाद नीचे क्या हो रहा होगा, जैसे आप बॉटल से पानी नीचे गिराओ तो जो मिट्टी शिट्टी होगी वो ऊपर रहेगी, फिर उसके बाद थोड़ी थोड़ी ऐसे लाइनें से निकल के पानी है ना इधर ऐसे तल तलाई तलाई सी तलाई सी बन जाती है। फिर उसके बाद नीचे क्या होता है, थोड़ी थोड़ी ऐसे लाइनें से पानी नीचे नीचे गिर जाती है ना, थोड़ी इधर जा रही होती है, थोड़ी इधर, थोड़ी इधर, थोड़ी इधर, ऐसे ऐसे चली जाती है। ठीक है, जो ऊपर जहाँ पे फ़र्स्ट वाला पार्ट होता है, रेत शेत पत्थर शत्थर इकट्ठे हो जाते हैं, उस वाले पार्ट को हम बोलते हैं बावर। उस वाले पार्ट को हम बोलते हैं बावर। वो फर्टाइल नहीं होता है, जहाँ बड़े बड़े पत्थर होंगे वो कोई फर्टाइल होता है, वो फर्टाइल नहीं होता है। किसके साउथ में है ये? ये किसके साउथ में है? शिवालिक के। ये तो करेक्ट था, ठीक है, ये करेक्ट था। यहाँ पे पत्थर नहीं, मतलब यहाँ पे पत्थर है तो ये फर्टाइल रीजन नहीं है। यहाँ पे सैंड ग्रेवल ये होता है, रेत शेत बड़े बड़े पत्थर शत्थर वो होते हैं इस रीजन में, ठीक है। आप खुद भी ऐसे रेत शेत डालना बॉटल में, फिर पानी नीचे फेंकना, रेत पहले निकल जाएगी, फिर पानी ऐसे आहिस्ता आहिस्ता बहेगा, ठीक है। ये आपको समझ आ गया होगा। फिर इसके नीचे कौन सा रीजन बन रहा है? इसके नीचे, इसके नीचे यहाँ पे दलदली सा बन जाता है ना, फिर तलाई सी लग जाती है, उसको हम बोलते हैं तराई रीजन, ठीक है। उसको हम क्या बोलते हैं? तराई। ये भी सही बात है, ये इसके नॉर्थ में आता है। सेकंड जो बाढ़ है क्या बन रहा है वहां पे? तराई रीजन बनता है, ठीक है, थोड़ा थोड़ा फर्टाइल होता है वो। फिर उसके बाद नीचे क्या होता है? फिर उसके बाद नीचे, उसके बाद नीचे ये वाला, ये वाला रीजन जो है उसको हम बोलते हैं खादर, ठीक है, उसको हम खादर, खादर को हम न्यू एलुवियल सॉइल, क्योंकि ये पानी आगे से बन रहा होगा, मिट्टियों से जा रहा होगा तो मिट्टी अच्छी होगी, यहाँ पे ये एग्रीकल्चर के लिए सूटेबल होता है, फर्टाइल रीजन होता है, और इसको हम न्यू एलुवियल। ऐसे क्वेश्चन पूछें कि न्यू एलुवियल किसको बोलते हैं? खादर को। फिर थोड़ा आगे फैल जाए तो उसको हम बोलते हैं बांगर। ये ऊपर वाला बावर और सबसे लास्ट में क्या? बांगर। ऊपर वाला बावर, जहाँ पे रेत शेत मिट्टी शिट्टी पत्थर शत्थर होते हैं वो बावर। और जो ओल्ड एलुवियल होती है, ऐसे आपने देखा होगा एरियो में थोड़े थोड़े पानी इस साइड चला जाता है, सूख जाता है, वो ओल्ड एलुवियल। बावर, बावर पत्थर होते हैं और बांगर में कंकर शंकर होते हैं और उसको ओल्ड एलुवियल, ठीक है। पहले आ गया बावर, तराई, खादर, फिर बांगर, ठीक है, फिर बांगर, ठीक है। तो अगर पूछें क्वेश्चन में ऐसे पूछे न्यू एलुवियल किसको बोलते हैं, तो खादर को बोलते हैं। फिर उसके बाद ओल्ड एलुवियल किसको बोलते हैं? बांगर को बोलते हैं। कंकर किसमें होते हैं? कंकर किसमें होते हैं? कंकर बांगर में होते हैं। सैंड किसमें होती है? सैंड ग्रेवल किसमें होते हैं? वो बावर में होते हैं। फर्स्ट शिवालिक के नीचे कौन बनता है? बावर बनता है, ठीक है। शिवालिक के नीचे कौन बनता है? बावर बनता है, ठीक है। और नॉर्थ ऑफ तराई किस कौन बनता है? वो नॉर्थ ऑफ तराई कौन बनता है? नॉर्थ ऑफ तराई बनता है बावर। सीरीज में पूछे बावर, तराई, खादर और बांगर, ये सारे कहाँ बन रहे हैं? ग्रेट प्लेन, नॉर्दर्न प्लेन में, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन थर्ड।
ठीक है, यहाँ पे बोला हुआ था इन्होंने कि सूटेबल फॉर एग्रीकल्चर, पत्थर होते हैं इतने बड़े तो कहाँ से होगा सूटेबल, ठीक है, तो option third is correct. Next question है Pir Panjal region is located in which state or union territory. ठीक है, पीर पंजाल रीजन कौन सी यूनियन टेरिटरी में आता है? पता ही है आपको, जम्मू कश्मीर, है ना, जम्मू कश्मीर में आता है। जो मिडल हिमालय है, मिडल हिमालय या फिर लेसर हिमालय बोलो या फिर हिमाचल, मिडल हिमालय को हम लेसर हिमालय भी बोलते हैं, हिमाचल, मिडल हिमालय, लेसर हिमालय, हिमाचल, ठीक है। और यहाँ पे ही आती है इसकी सबसे बड़ी रेंज। ऐसे पूछें कि मिडल हिमालय की सबसे बड़ी रेंज कौन है? पीर पंजाल। मिडल हिमालय की सबसे बड़ी रेंज, लॉन्गेस्ट रेंज पीर पंजाल, ठीक है। वैली ऑफ कश्मीर कहाँ आता है? पीर पंजाल में। वैली ऑफ कश्मीर पीर पंजाल में। जो त्रिकुटा माउंटेन है, वैष्णो देवी है, वैष्णो देवी भी पीर पंजाल में, पत्नी टॉप भी पीर पंजाल, वैष्णो देवी पीर पंजाल, पत्नी टॉप भी पीर पंजाल। तो पीर पंजाल कहाँ है? जम्मू कश्मीर में। किसका पार्ट है? मिडल हिमालय का, मिडल हिमालय का। Option B is correct. Next statement है, हमने इसमें नॉट करेक्ट बतानी है, ठीक है, क्या बतानी है? नॉट करेक्ट, जो करेक्ट नहीं है। फर्स्ट है कि खासी एंड मिजो, ठीक है, जो खासी और मिजो हिल है उन दोनों को, वो किसका पार्ट है? पटकाई रेंज का, ठीक है, वो किसका पार्ट है? पटकाई रेंज का, ये ठीक है, ठीक है। खासी जंती ये कहाँ आती है? ये मेघालय में आती है, ठीक है। खासी गारो मिजो ये कहाँ आती है? मेघालय में आती है, पूर्वांचल रेंज का पार्ट है और पटकाई रेंज का भी पार्ट है ये। उसके बाद है फॉन गुपुई और blue mountain is a highest mountain, highest point of Mizo hill, ये भी सही बात है, ठीक है। ब्लू माउंटेन, ब्लू माउंटेन जो है वो हाईएस्ट पॉइंट है किसका? मिजो हिल का। ऐसे भी पूछ सकते हैं मिजो हिल का हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है, तो ब्लू माउंटेन, ठीक है। ब्लू माउंटेन का दूसरा नाम क्या है? फान गपुई, ठीक है। फान गपुई किसका नाम है? ब्लू माउंटेन। ब्लू माउंटेन किसकी हाईएस्ट पॉइंट है? मिजो हिल की। मिजो हिल कहाँ आती है? मेघालय में। थर्ड बोल रहे हैं कि जो खासी हिल है उसको लुसाई हिल बोलते हैं लोकल लैंग्वेज में, ठीक है, तो ये गलत है, ठीक है, ये गलत है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन कौन सा हो गया? C part. नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला है कि जो मालवा प्लेट्यू होता है वो किसका, not make a part of which state, ठीक है, कौन सी स्टेट का पार्ट नहीं है, ठीक है। तो राजस्थान आता है, उसमें गुजरात भी आता है, महाराष्ट्र नहीं आता है, मध्य प्रदेश भी आता है। मालवा प्लेट्यू राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र में नहीं आता है, तो option C is correct. Khardungla mountain pass, ठीक है, Khardungla mountain pass, Khardungla mountain pass कहाँ आता है? ये जम्मू कश्मीर में आता है। Khardungla mountain pass Jammu Kashmir, Khardungla mountain pass Jammu.
अब बोला है कि which among the following statement regard to expansion of a desert of Rajasthan, ठीक है। अब इसमें हमने बताना जो करेक्ट स्टेटमेंट है। North east to south west wind direction create tendency for desertification more in direction of a Rajasthan, ये करेक्ट है, ठीक है। The Thar desert is monsoon driven where wind erosion well Aravalli range is major desert Ramthan, इसकी दोनों करेक्ट जो है स्टेटमेंट जो करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थार रीजन, ठीक है, जो थार रीजन है, थार डेजर्ट है, वहाँ पे सैंड ड्यून बनते हैं, उसको लोकली क्या बोलते हैं लोग, सैंड ड्यून को दरियान, ठीक है, दरियान, ठीक है। थार रीजन में जो रेत के डे लगते हैं ना, उसको लोकली लोग क्या बोलते हैं, हाँ अभी दरियान बन गए। दरियान किसको बोलते हैं, सैंड ड्यून को। दरियान किसको बोलते हैं, सैंड ड्यून को। थार डेजर्ट कहाँ था, राजस्थान में, ठीक है, ऑप्शन डी इज करेक्ट. अब बोल रहे हैं कि इनमें से कौन सा डेजर्ट है जो इंडिया में आता है, तो ये थार है, गोबी चाइना में आता है, सहारा डेजर्ट सबसे बड़ा डेजर्ट है ये, कालाहारी डेजर्ट अफ्रीका में आता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन से रीजन को हम फूड बाउल ऑफ इंडिया बोलते हैं, जहाँ पे सबसे ज़्यादा खाना होता है, food bowl of India, food bowl of India किसको बोलते हैं हम, नदर्न प्लेन को, ठीक है, नदर्न प्लेन को हम food food bowl of India बोलते हैं। अगर जम्मू कश्मीर में पूछें फूड बाउल किसको बोलते हैं हम, तो हम वैली ऑफ फ्लोर को, valley of flower, Kashmir valley तीन पार्ट में डिवाइड है, एक वैली ऑफ फ्लोर है और एक करैवा है और एक साइड वैली है। उनमें से वैली ऑफ फ्लोर है जो कश्मीर वैली में आती है बारामूला एरिया में, तो उसको हम बोलते हैं फूड बाउल ऑफ कश्मीर। हमने देखा जो प्लेन था उसको कितने पार्ट में डिवाइड किया है, राजस्थान, पंजाब और गंगा ब्रह्मपुत्रा। तो हम राजस्थान प्लेन देखते हैं, ये आ गया वेस्टर्न पार्ट इसका और ये आ गया ईस्टर्न वाला पार्ट, ठीक है। ये राजस्थान प्लेन है और यहाँ वेस्टर्न आ गया और यहाँ पे ईस्टर्न आ गया, ठीक है, यहाँ पे वेस्टर्न और यहाँ पे ईस्टर्न। जो सबसे डेजर्ट है, ठीक है, सैंडी वाला पार्ट है, ये आ गया मरुस्थली, ठीक है, ये कौन सा है, मरुस्थली पार्ट, ठीक है, ये कौन सा है, मरुस मरुस्थली पार्ट, ठीक है, मरुस्थली पार्ट। और ये जो सेमी एरिड है ये कौन सा है, ये है हमारा थार, ये वाला आ गया थार डेजर्ट, ठीक है, ये आता है यहाँ पे थार डेजर्ट, ठीक है। और उसके बाद ये इसको हम थाली भी बोलते हैं और, और क्या बोलते हैं, सैंडी प्लेन भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये राजस्थान प्लेन है, वेस्टर्न में आता है इसका सैंडी प्लेन, वेस्टर्न में क्या आता है, सैंडी प्लेन, वेस्टर्न में सैंडी प्लेन। फिर यहाँ पे दूसरे वाले साइड इसके दूसरे में ये आ गया मरुस्थली, ठीक है। ऐसे पूछ भी सकते हैं कि वेस्टर्न साइड कौन सा है, सैंडी प्लेन। सैंडी प्लेन को लोकली लोग क्या बोलते हैं, थाली, ठीक है, लोकली लोग क्या बोलते हैं, थाली, लोकली लोग क्या बोलते हैं यहाँ पे इसको, थाली, ठीक है, सैंडी प्लेन। फिर मरुस्थली प्लेन आता है, फिर यहाँ पे थार, ठीक है, यहाँ पे क्या आ गया, थार आ गया, ठीक है, थार आ गया। ये है हमारा राजस्थान प्लेन, ठीक है, ये राजस्थान प्लेन है, कौन कौन से एरिया को कवर कर रहा है, ये आ गया राजस्थान और यहाँ पे थोड़ा दिल्ली वाला पार्ट भी है। और कौन सा माउंटेन आ रहा है, अरावली माउंटेन आ रहा है यहाँ पे, ठीक है।
ठीक है, ये बीच में आ गया हमारा गंगा प्लेन, ठीक है, गंगा प्लेन, ये पंजाब, ये आ गया राजस्थान जो हमने पहले देखा, ये पंजाब और गंगा प्लेन दिल्ली से लेके कहाँ तक है? कोलकाता तक, ठीक है, दिल्ली से लेके कोलकाता तक। ऐसे भी पूछ सकते हैं, जो गंगा है वो कहाँ से है? दिल्ली से लेके कोलकाता तक, ठीक है, कोलकाता तक। इसको तीन पार्ट में डिवाइड किया, ये आ गई अपर गंगा और ये मिडल गंगा और ये नीचे lower Ganga, upper middle lower, upper middle lower, upper middle lower, ठीक है, तीन पार्ट में डिवाइड किया है। ये दिख ही रहा है आपको, है ना, ये दिख ही रहा है आपको कौन कौन सा है। ये आ गई अपर, ये आ गई मिडल और ये आ गई लोअर गंगा, ठीक है। आपको मैप पता होगा तो ये पता भी है कि यहाँ पे अपर गंगा में कौन सी स्टेट है? दिल्ली। ये कौन सी आ रही है? दिल्ली। और कौन सी रिवर है यहाँ पे? यमुना। यहाँ पे कौन सी रिवर है? यमुना। और कौन सी स्टेट है? दिल्ली। और मिडल गंगा में कौन सी स्टेट आ रही है? यूपी और बिहार। कौन सी? यूपी बिहार, यूपी बिहार। और कौन कौन सी रिवर है यहाँ पे? घाघरा, गंडक, कोसी, ठीक है, घाघरा, गंडक, कोसी। ऐसे इसको डिवाइड भी किया हुआ है, जैसे रोहलखंड, अवध, मिथिला, मगध, ठीक है, तो रोहलखंड, मिथिला, मगध, अवध, ठीक है। मिडल गंगा प्लेन में कौन सी स्टेट है? यूपी बिहार। और कौन सी रिवर है? गागर, गंडक, कोसी। कोसी को हम सोरोआ बिहार भी बोलते हैं क्योंकि ये बाढ़ लाती है यहाँ पे। फिर आगे नीचे लोअर गंगा, ठीक है, फिर नीचे क्या आ गई? लोअर गंगा। लोअर गंगा में कौन सा पार्ट है? ये आ गया हमारा वेस्ट बंगाल, ठीक है, ये कौन सा है? वेस्ट बंगाल। यहाँ पे कौन सा आ रहा है? वेस्ट बंगाल। और कौन सी रिवर है? टिस्टा वगैरह बहती है, ठीक है। और नीचे यहाँ पे सोन रिवर है, तो जहाँ से सन आती है, साउथ मोस्ट है वो, तो उधर कौन सा प्लेन बन रहा है? मगध प्लेन बनता है, ठीक है, मगध प्लेन बनता है। और मिडल में कौन सा प्लेन बनता है? मिथिली प्लेन, ठीक है, मिथिली प्लेन। ये आ गई अपर, अपर में दिल्ली, कौन सी रिवर? यमुना। अपर में दिल्ली, कौन सी रिवर? यमुना। और मिडल में कौन सी स्टेट आ रही है? मिडल में आती है यूपी बिहार, यूपी बिहार, ठीक है। और लोअर में कौन सी आती है? लोअर में आती है हमारी कोलकाता, ठीक है, कोलकाता। ये आ गया गंगा प्लेन। और ये यहाँ पे, यहाँ पे है ब्रह्मपुत्र, ठीक है, यहाँ पे कौन सा आ रहा है? ब्रह्मपुत्र, ठीक है। ब्रह्मपुत्र कहाँ से कहाँ तक है? इसको हम असम वैली, अगर असम वैली पूछे तो ब्रह्मपुत्रा प्लेन को बोलते हैं, असम वैली ब्रह्मपुत्रा प्लेन को बोलते हैं, और साथ में असम प्लेन भी हम ब्रह्मपुत्रा को ही बोलते हैं, ब्रह्मपुत्रा को ही बोलते हैं। यहाँ पे चाय सबसे ज़्यादा होती है, टी सबसे ज़्यादा होती है, और इस रीजन में सबसे ज़्यादा फूड, ठीक है, सबसे ज़्यादा food, food bowl of India किसको बोलते हैं? इसी रीजन को। फूड बाउल ऑफ इंडिया किसको बोलते हैं? इसी नॉर्दर्न प्लेन को बोलते हैं, ठीक है, इसी नॉर्दर्न प्लेन को बोलते हैं फूड बाउल ऑफ इंडिया, ठीक है। फूड बाउल ऑफ इंडिया भी हम किसको बोलते हैं? इसी नॉर्दर्न प्लेन को बोलते हैं। और यहाँ पे कौन सी मिट्टी होती है? एलुवल मिट्टी होती है, एलुवल सॉइल होती है, ठीक है, एलुवल सॉइल, जहाँ पे रिवर ज़्यादा होती है जहाँ, और एलुवल सॉइल सबसे उपजाऊ मिट्टी है, ठीक है। ये थे नॉर्दर्न प्लेन, ठीक है, ये प्लेन थे हमारे। Thank you.